सत्य नारायण व्रत कथा तृतीय अध्याय प्रारंभ। श्री सूत जी बोले, बलवानों में श्रेष्ठ उल्कामुख नामक राजा था, जितेंद्री था, सत्यवादी था। वह प्रतिदिन मंदिर को जाता था, प्रतिदिन ब्राह्मणों को धन देकर उसे संतुष्ट करता था। उसकी पत्नी सुंदर मुस्कान वाली, कमल की समान मुख वाली सती थी। वह भद्रशिला नदी के किनारे सत्यदेव के व्रत को कर रहे थे। उसी समय एक साधु बनिया यानी वैश्य वहाँ पे आया। व्यापार के लिए बहुत से धन और रत्नों से परिपूर्ण नाव को किनारे लगाकर वह राजा के पास पहुँचा। राजा को व्रत करते हुए देखा। उस वणिक ने विनय पूर्वक पूछा, साधु वणिक बोला, हे राजन, भक्ति पूर्वक मन से आप यह क्या कर रहे हैं? सब कुछ विस्तार पूर्वक कहिए, मैं सुनना चाहता हूँ। राजा बोले, हे साधु, यह अत्यंत तेजस्वी विष्णु भगवान का पूजन है और इस व्रत को अपने बंधु बांधवों के साथ पुत्र प्राप्ति की आकांक्षा से करता हूँ। राजा जी बोले कि अपने बंधु और बांधवों के साथ पुत्र प्राप्ति की आकांक्षा से करता हूँ। राजा के वचन को सुनकर साधु वैश्य राजा को प्रणाम करके मधुर वाणी से बोला कि हे राजन, इस व्रत की संपूर्ण विधि कहने की कृपा कीजिए। मैं भी इस व्रत को करना चाहता हूँ, क्योंकि मेरे भी कोई संतान नहीं है। इस व्रत को करने से अवश्य संतान की प्राप्ति होगी। व्यापार का कार्य समाप्त करके आदर आनंद पूर्वक घर जाकर उसने अपनी पत्नी से इस व्रत के बारे में कहा और संकल्प किया कि जब मेरे संतान होगी तो मैं भी भगवान सत्यनारायण का व्रत करूँगा। थोड़े समय बाद भगवान की कृपा से लीलावती गर्भवती हो गई। गर्भ के पूर्ण होने पर नौ माह बाद वैश्य की पत्नी ने एक सुंदर बालिका को जन्म दिया और वह शुक्ल पक्ष के चंद्रमा की भांति बढ़ने लगी। तब वैश्य और उनकी पत्नी ने कन्या का नामकरण संस्कार कराया और उसका नाम कलावती रखा। तब लीलावती अपने पति से मधुर शब्दों में बोली कि आपने जो पहले संकल्प किया था उसे पूरा क्यों नहीं करते? साधु नामक वैश्य अपनी पत्नी से बोला कि हे प्रिय, इस कन्या के नामकरण में बहुत धन खर्च हो गया है, इसलिए इसके विवाह के समय यह व्रत करूंगा। इस प्रकार अपनी स्त्री को समझा कर वो नगर में व्यापार हेतु चला गया। तब भगवान की कृपा से कलावती अल्पकाल में ही पिता के घर में सयानी हो गई। एक दिन साधु ने अपनी कन्या कलावती को नगर में अपनी सहेलियों के साथ घूमते हुए देखा और मन में विचार करने लगा कि कन्या विवाह के योग्य हो गई है। अतः दूतों को बुलाकर कहा कि मेरी कन्या के लिए सुंदर श्रेष्ठ वर की खोज करो। साधु नामक वैश्य की आज्ञा से दूत कांचन नगर में गए। कांचन नगर में दूतों ने एक वैश्य पुत्र को देखा जो सुंदर और शुभ गुणों से संपन्न था।
वह लड़का जाति का कुलीन था। उसे दूत साधु वैश्य के पास लाकर बोले, हे स्वामी, यह बालक सब प्रकार से आपकी कन्या के योग्य है। दूतों के मुख से यह वचन सुनकर साधु वैश्य ने अपनी कन्या का विवाह विधि विधान से उस वैश्य के पुत्र के साथ कर दिया। कन्या के विवाह के समय भी दुर्भाग्यवश वैश्य साधु सत्यनारायण भगवान का उत्तम व्रत करना भूल गया। भगवान इस पर उससे रुष्ट हो गए। व्यापारी साधु वैश्य ने विवाहोपरांत निश्चय किया कि व्यापार के लिए जाना चाहिए। अतः दामाद को लेकर वह व्यापार हेतु तो घर से निकल पड़ा। रत्नसारपुर नगर में पहुंचकर समुद्र के समीप नौका खड़ी करके वह दामाद के साथ व्यापार करने लगा, अर्थात अपना सामान क्रय विक्रय करने लगा। रत्नसारपुर नगर के स्वामी चंद्रकेतु राजा थे। उस समय भगवान सत्यनारायण ने भ्रष्ट प्रतिज्ञाबद्ध साधु वैश्य को शाप दिया कि तुमको भविष्य में कठिन से कठिन तथा महान दुख प्राप्त हो। उसी दिन चोर राजा के धन को चुरा कर उसी ओर भाग भागे जा रहे थे, जहाँ पर साधु वैश्य अपने दामाद के साथ सोया हुआ था। चोरों के पीछे राजा के सिपाही भी लगे थे। सिपाहियों के डर से चोर धन को वैश्य के यहाँ छिपाकर भाग गए। सिपाहियों ने वैश्य के निकट पहुंचकर देखा कि राजा का सारा धन वहाँ पर रखा हुआ है। अतः सिपाहियों ने उन दोनों को चोर समझकर उन्हें बांधकर राजा के पास ले आए। सिपाहियों ने हर्षपूर्वक राजा से कहा, हे प्रभु, यदि दोनों यही दोनों चोर हैं जो आपके धन को चुरा कर भागे थे, इनको उचित सजा दीजिए। राजा ने आज्ञा दी, इन दोनों को शीघ्र बांधकर महादुर्ग के कारागार में डाल दिया जाए। सूत जी बोले, भगवान सत्यनारायण की माया से राजा चंद्रकेतु ने उन दोनों वैश्यों की एक भी बात नहीं सुनी और उनका सब धन भी छीन लिया। यहाँ तो वैश्य साधु एवं उनके दामाद का यह हाल हुआ और घर पर वैश्य की पुत्री एवं पत्नी को भी अत्यंत दुख प्राप्त हुआ। उनका सब धन धन धान्य चोर उठा ले गए। माँ बेटी मानसिक और शारीरिक कष्ट झेलने लगी तथा भूख प्यास से तड़पने लगी और अंत में घर घर जाकर भिक्षा मांगकर पेट भरने लगी। एक दिन भूख से पीड़ित होकर कलावती कन्या एक ब्राह्मण के घर पहुंची। वहां सत्यनारायण भगवान की कथा हो रही थी।
ब्राह्मण।
वह वहां पर बैठकर कथा सुनने लगी। कथा सुनकर उसने भी भगवान की बहुत विनती की। कथा समाप्त होने पर प्रसाद खाकर घर वापस आए। उस समय काफी रात व्यतीत हो चुकी थी। लीलावती क्रोधित होकर बोली, हे पुत्री, इतनी रात्रि बीत जाने पर तुम कहाँ से आ रही हो? तुम्हारे मन में क्या बात है? माता के पूछने पर कलावती कन्या ने कहा, हे माता, मेरा विश्वास करो, मैं भिक्षा के लिए एक व्याप एक ब्राह्मण के घर गई थी। वहाँ पर भगवान सत्यनारायण की कथा हो रही थी। यह पूजन दुख हरने वाला तथा वांछित फल देने वाला है। कन्या लीलावती की बात सुनकर वैश्य की पत्नी भी सत्यनारायण का व्रत करने की सोचने लगी। प्रातः उठकर वह अपनी पुत्री से बोली, तुम पूजन की सामग्री एकत्र करो, आज हम भगवान सत्यनारायण की पूजा करेंगे।
वैश्य की पत्नी ने बंधु बांधव सहित सत्यनारायण भगवान का पूजन किया और प्रार्थना की कि हे भगवान, मेरे पति एवं दामाद शीघ्र वापस आ जाएँ। उनके शीघ्र आ जाने पर हम पुनः आपका पूजन करेंगे, व्रत करेंगे। यदि मेरे पति या दामाद से कोई अपराध हो गया हो तो उन्हें क्षमा करने की कृपा करें। लीलावती के व्रत पूजन से भगवान सत्यनारायण प्रसन्न हो गए। भगवान ने स्वप्न में राजा चंद्रकेतु से कहा कि हे राजन, प्रातः काल उन दोनों वैश्यों को कारागार से मुक्त कर दो। उन दोनों का जो धन तुमने ली, छीन लिया है उसे भी उन्हें वापस कर दो। यदि ऐसा न किया गया तो तुम्हें अपने राज्य पुत्र और धन से हाथ धोना पड़ जाएगा, यह सब नष्ट हो जाएगा। इस प्रकार स्वप्न राजा से कहकर भगवान सत्यनारायण अंतर्ध्यान हो गए। राजा प्रातःकाल अपने स्वजनों के साथ उठे। सभा में राजा ने रात्रि का स्वप्न लोगों को बताया। सब लोग सुनकर बोले, हे महाराज, स्वप्न सत्य प्रतीत होता है। स्वप्न में कही गई बातों पर आचरण आचरण करना चाहिए। राजा ने अपने सिपाहियों को दोनों वैश्यों को मुक्त करने की आज्ञा दी। राजा की आज्ञा पाकर सिपाहियों ने दोनों वैश्यों को राजा के सामने उपस्थित किया। विनयपूर्वक राजा से बोले, हे राजन, हमने इस दोनों वैश्यों को बंधन मुक्त कर दिया। तब दोनों वैश्यों ने राजा चंद्रकेतु को दंडवत प्रणाम किया। अपने साथ घटी हुई घटना को सोचकर वे दोनों भय से व्याकुल हो रहे थे। राजा ने दोनों वैश्यों को देखकर आदर पूर्वक कहा, तुम दोनों जो दुख एवं कष्ट तुम दोनों को उठाना पड़ा उसका दोष मुझ पर नहीं है, उसका दोषी दैव है। इस समय तुम्हें कोई भय नहीं है, तुम निर्भय होकर जाओ। इतना कहने के बाद राजा ने उनके हाथों से हथकड़ियाँ खुलवा दी। राजा ने उनके बाल कटवाए और वस्त्र तथा आभूषणों से पुरस्कृत किया तथा मीठी वाणी से दोनों वैश्यों को संतुष्ट किया। राजा ने वैश्यों का जो धन लिया था उसका दोगुना धन देकर उन्हें संतुष्ट किया। अंत में राजा ने उनसे कहा, हे वैश्यों, अब तुम अपने घर को प्रस्थान करो। राजा की आज्ञा पाकर वैश्यों ने कहा, अब आपके आदेश को मानकर हम अपने घर जा रहे हैं। इसी प्रकार दोनों ने अपने घर को प्रस्थान किया। इतरेवा खंडे तृतीय अध्याय संपूर्ण सत्यनारायण व्रत कथा। बोले सत्यनारायण भगवान की जय।
कहाँ का मुँह से जुबान।
सीताराम सीताराम कहिए, जाहि विध राखे राम, ताहि विध रहिए। सीताराम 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 कहिए, जाहि विध राखे राम, ताहि विध रहिए। सीताराम सीताराम।
बोलिए श्री।